हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है MATERA ANISH VLOGS पर। दोस्तों, मेरे पीछे जो आप देख रहे हैं ये खूबसूरत पहाड़ी, और ये खूबसूरत पहाड़ी है bhanpura के पास छोटे bade mahadev का जो स्थान है, उसी के रास्ते पर दोस्तों मैं एक धर्मशाला के ऊपर खड़ा हूँ। और सावन का महीना है, खूबसूरत नज़ारा है। आप देख करके समझ सकते हैं कि पीछे कितना ज़बरदस्त पहाड़ी है, हरियाली है और कितना खूबसूरत ये व्यू है। तो वीडियो देखते रहिए और आपको दिखाता हूँ आज bhanpura के खूबसूरत स्थान, छोटे bade mahadev, गांधी सागर और अन्य स्थान। तो ये धर्मशाला है और इसी रास्ते से होकर के लोग शिव जी के दर्शन करने के लिए और यहाँ पर जो झरना है उसमें नहाने के लिए जाते हैं। काफ़ी लश ग्रीन जंगल यहाँ पर है, काफ़ी सारे जानवर भी इस जंगल में हैं। और ये तो मंदिर पर जाने के पहले का रास्ता है, दृश्य। तो वहीं पर ये जो झरने का पानी आता है वो भर जाता है और एक तालाब वहाँ पर बना हुआ है। ये खूबसूरत पहाड़ी है दोस्तों, आगे आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से काफ़ी हाइट से, लगभग 300 फीट की हाइट से एक झरना गिरता है, जिसमें लोग आनंद लेने के लिए यहाँ पर आते हैं। तो दोस्तों bhanpura की बात करें तो ये मंदसौर डिस्ट्रिक्ट में आता है। मध्य प्रदेश का जो मंदसौर डिस्ट्रिक्ट है उसी में ये छोटा सा कस्बा या आप छोटी सिटी आप इसको बोल सकते हैं। और ये जो पहाड़ी आपको दिखाई दे रही है, यहीं से वो झरना गिरता है। और इसी के पास देखिए कुछ लोग इतनी ऊंची पहाड़ी पर चढ़ चुके हैं। तो साइड से ही जाने का रास्ता है, जाना बड़ा रिस्की है, लेकिन लोग अपनी जान जोखिम में डाल करके वहाँ पर चले जाते हैं। तो ये श्रद्धालु जो हैं दर्शन करके, स्नान करके लौट रहे हैं और काफ़ी रश रहता है। ये देखिए एक तरह का सुसाइड पॉइंट ही है, लेकिन कुछ लोग वहाँ पर रिस्क ले रहे हैं और झरने का आनंद लेने के लिए ऊपर चले गए। ऊपर से जो जंगल का पानी है वो पूरा इकट्ठा होकर के यहाँ पर जमा होता है और धीरे-धीरे गिरता है। तो ये वो कुंड है जिसकी मैं बात कर रहा था, ये वो झरना है। पीछे आप मेरे देख सकते हैं काफ़ी रश है, काफ़ी भीड़ है। छोटे से लेकर के बड़े से लेकर के बूढ़े, हर तरह के लोग यहाँ पर पिकनिक और घूमने के लिए आए हैं।
देखिए तो प्रशासन ने और वन विभाग ने भी अच्छी खासी व्यवस्था लोगों के लिए कर रखी है। रोड बना है और आपकी जो गाड़ी है, चाहे फोर व्हीलर है, चाहे टू व्हीलर है, जाती है। आपको पार्किंग के ज़रूर पैसे देने पड़ते हैं। आप आराम से पार्किंग में अपनी गाड़ी रख करके और थोड़ा सा लगभग आपको पचास मीटर पैदल चलना पड़ेगा और इस तरह का लगभग पाँच फीट का ये कुंड है। ये देखिए, ये झरना यहाँ से गिरता है, बिल्कुल प्राकृतिक शुद्ध साफ पानी, किसी तरह का कोई मिलावट नहीं है। जंगल की जड़ी बूटियों का ज़बरदस्त साफ मीठा पानी। और ये देखिए किस तरह से खूबसूरत चट्टानें यहाँ पर हैं। क्या व्यू नज़र आता है नीचे से, काफ़ी हाइट है इस झरने की जहाँ से ये झरना गिरता है। और बारिश में, मानसून में लोग यहाँ पर भारी संख्या में चले आते हैं। ये परिवार के साथ लोग एंजॉय करते हुए। तो यहाँ पर आप शिव जी के दर्शन भी कर सकते हैं। छोटे बच्चों के लिए भी अलग व्यवस्था है। ये देखिए, किसी भी प्रकार की अनहोनी होने की कोई आशंका नहीं है, क्योंकि जहाँ पर कम पानी है वहाँ पर ये छोटे बच्चे एंजॉय कर सकते हैं। थोड़ा पाँच फीट का पानी है, वहाँ पर बड़े लोग नहाते हैं, एंजॉय करते हैं। और जैसे ही मानसून की पहली बारिश आती है, लोग यहाँ पर जमा हो जाते हैं और पूरे मानसून यह सिलसिला चलता रहता है। खास करके bhanpura, मंदसौर और आसपास के जो लोग हैं, राजस्थान से भी काफ़ी लोग यहाँ जाते हैं। राजस्थान के झालावाड़, कोटा, भवानी मंडी, यहाँ के काफ़ी सारे लोग यहाँ जाते हैं। राजस्थान से अगर डिस्टेंस की बात करूँ तो झालावाड़ से लगभग 45 टू 50 किलोमीटर है और किसी भी तरह की आपको परेशानी नहीं आएगी। एकदम शानदार रोड बना है और आप वहाँ जा सकते हैं। और दोस्तों, bade mahadev के पास ही एक और जगह है जिसका नाम है छोटे महादेव। तो अब मैं छोटे महादेव आ चुका हूँ। दोनों में लगभग तीन चार किलोमीटर का डिस्टेंस है। और यहाँ पर भी एक खूबसूरत पहाड़ी है, इस पर ओम लिखा है। कई सारे लोग इस पहाड़ी पर भी चढ़ जाते हैं, लेकिन यहाँ पर किसी तरह का झरना नहीं है। झरना जो आपको मिलेगा वो bade mahadev पर मिलेगा। और ये छोटे महादेव जो है, यहाँ पर भी शिव जी का मंदिर है। लोग शिव जी के दर्शन करने के लिए आते हैं। खूबसूरत पहाड़ी, पर्वत, जंगल यहाँ पर है। और ये मंदिर की सीढ़ियों से होकर के हम अंदर जाते हुए कई सारे श्रद्धालु सावन में यहाँ पर आते हैं। दोस्तों, bhanpura की बात की जाए तो यहाँ पर कई सारे खूबसूरत प्राकृतिक स्थल हैं, जैसे कि कथिरिया कुंड है, राम कुंड है, गांधी सागर है, ताकाजी है। ये सारे खूबसूरत प्राकृतिक जगह है और जहाँ पर पानी भी है और लोग आराम से पिकनिक मनाने जाते हैं। ये खूबसूरत प्राचीन मंदिर है जो कि काफ़ी पुराना है। अंदर एक चमत्कारिक कुंड भी है। लोग बताते हैं कि इस कुंड में कोई भी चर्म रोगी होता है वो ठीक हो जाता है। ये महादेव जी का मंदिर है, काफ़ी प्राचीन, नाम है सोमेश्वर महादेव। और यहीं पर एक धर्मशाला भी है, तो अगर लोगों को किसी भी तरह की कोई गोट वगैरह करनी होती हो, किसी तरह का फंक्शन करना होता है, तो वो मंदिर से रसीद कटा करके कोई भी पिकनिक या गोट यहाँ पर कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी फैसिलिटी यहाँ पर मंदिर प्रशासन द्वारा प्रदान की गई है। ये वो कुंड है जिसकी मैं बात कर रहा था, काफ़ी गहरा कुंड है। और इस कुंड की खास बात ये है कि ये चमत्कारिक कुंड है। यहाँ पर पहले कई सारे चमत्कार हुए हैं और ऊपर से जो पहाड़ का पानी आता है वो पहाड़ का पानी इसमें समा जाता है, ये कुंड पूरा भर जाता है। लेकिन ख़ास बात है कि नीचे से ऑटोमेटिकली ये खाली हो जाता है। कुछ इस तरह की संरचना की गई है, इस तरह से बनाया गया है कि ये ऑटोमेटिकली खाली हो जाता है। और खूबसूरत फोटोग्राफी के लिए, वीडियो के लिए बहुत ज़बरदस्त जगह है bhanpura. तो मैं तो ये कहूँगा कि आप यहाँ पर एक बार तो ज़रूर आएँ, तो आप भगवान के दर्शन भी कर सकते हैं और ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण भी कर सकते हैं। ये देखिए शिवलिंग, काफ़ी प्राचीन शिवलिंग है, पत्थरों पर बना हुआ। और इसी तरह के शिवलिंग आपको इस कुंड के या बावड़ी के दोनों साइड देखने को मिलेंगे। तो उस टाइम पर किस तरह से पत्थरों को काट कर इन शिवलिंग को बनाया गया है। ऐसा नहीं है कि कहीं से कोई पत्थर उठा करके ला करके रखा गया है, नहीं, लेकिन जो ऑटोमेटिक वहाँ पर चट्टानें थी उसको काट करके इस जग शिवलिंग को बनाया गया है। तो ये वो कुंड है और कई सारे लोग यहाँ पर आते हैं अपनी मन्नतें लेकर के। ये देखिए एक और शिवलिंग, और इस तरह का एक और शिवलिंग इस कुंड के दूसरी तरफ भी है।
पास ही में खूबसूरत मंदिर है। तो मैं बात कर रहा था bhanpura की प्राकृतिक स्थलों की। तो कई सारे स्थल है दोस्तों यहाँ पर घूमने के लिए। मैं तो कहूँगा आपका कम से कम दो से तीन दिन लगेंगे अगर आप bhanpura को अच्छी तरह से विज़िट करना चाहते हो। यहीं पर पास में गांधी सागर में हिंगलोज गढ़ या हिंगलोज किला भी है, वहाँ पर भी आप जा सकते हैं। और अब तो वहाँ पर सेंचुरी भी है और इसी सेंचुरी में जो चीते हैं उनका एक प्रोजेक्ट चल रहा है। उन चीतों को फ़िलहाल छोड़ा तो नहीं गया, लेकिन जल्दी सरकार कोशिश कर रही है कि यहीं पर bhanpura के पास जो अभ्यारण्य है, गांधी सागर अभ्यारण्य, उसमें उन चीतों को छोड़ा जाएगा और जल्दी ही टूरिस्ट उन चीतों का भी देखने का लुत्फ़ उठा सकेंगे। तो एक से एक प्राकृतिक सौंदर्य की जगह यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। रोड वगैरह काफ़ी अच्छी है, हर तरह से कनेक्टिविटी है, चाहे राजस्थान हो चाहे मध्य प्रदेश हो। मध्य प्रदेश के भी काफ़ी सारे लोग आते हैं और राजस्थान के तो लोग ज़रूर जाते ही जाते हैं। तो यहाँ पर ये मंदिर है और पूजा अर्चना चल रही है। कई लोग सावन के महीने में शिव जी पर जल चढ़ाने के लिए आए हैं और आशीर्वाद लेकर के जाते हैं। बड़ा ही अच्छा सफ़र है दोस्तों, काफ़ी ऐतिहासिक हरी भरी ये जगह है और मध्य प्रदेश सरकार ने काफ़ी अच्छी फैसिलिटी भी यहाँ पर अब तो रोड वगैरह बना करके की है। मंदिर प्रशासन का भी सपोर्ट श्रद्धालुओं के लिए बड़ा अच्छा है। और इस जंगल की बात की जाए तो काफ़ी घना जंगल है, कई सारे जानवर इस जंगल में हैं। कई सारे जानवर दिन में भी देखने को मिल जाते हैं, खास करके तेंदुआ, तेंदुआ के लिए जंगल जाना जाता है। तेंदुआ के अलावा लकड़बग्घा वगैरह तो रात को यहाँ पर जाना बिल्कुल अलाउ नहीं होता है, खास करके शाम पाँच बजे बाद। तो पाँच बजे बाद वन विभाग जो है यहाँ पर रोक टोक करता है, क्योंकि ये वन विभाग के अंदर आता है। और ये देखिए कुछ लोग जो ऊपर चढ़ चुके हैं, जैसा कि मैंने बताया था। हालांकि वहाँ जाना रिस्की है, लेकिन लोग अपनी क्यूरियोसिटी पूरी करने के लिए और एडवेंचर के लिए भी वहाँ पर चढ़ जाते हैं। बने रहिए MATERA ANISH VLOGS पर, देखते रहिए एक से एक जानकारी, खूबसूरत जगह, only and only MATERA ANISH VLOGS पर। तो ये है दोस्तों मध्य प्रदेश का एक खूबसूरत ऐतिहासिक धार्मिक स्थल जो हर किसी को विजिट करना चाहिए। जय भोले, जय शिव शंभू। और यहाँ पर ये श्रद्धालु शिव जी को पुष्प अर्पित करते हुए, जल चढ़ाते हुए अपनी मनोकामनाएं पूर्ण करने के लिए पाठ करते हुए। तो ये वो जगह है, पहले मैंने आपको दिखाया bade mahadev जहाँ पर झरना है। पिछले वीडियो में मैंने आपको ताकाजी, चतुर्भुज नाला और गांधी सागर तथा अन्य स्थान दिखाए थे। आज के वीडियो में आपके लिए इतना ही। बने रहिए MATERA ANISH VLOGS पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। सी यू, टेक केयर, अलविदा इन द नेक्स्ट वीडियो।